गुड़ी इबलिंग, all of you, मेरी पैरे शाथियो, सभीकु राम राव, जैसी राव, और आज जो है, निव वर्स है, 2024, सब के लिए हार्दिक शुपकाणना है, और शभी जो है, इस 2024 में अपना सेलेक्शन निर्धायत करें, यह हमारी हार्दिक शुपकाणना है, और इसी के सब जो है, आज हम यह भी पुलिस के लिए, एक नया टॉकिक शुरू करते हैं, जो कि पायक एंड टंक के, यहनि पायक एंड सिश्टर होगा, ओके, शुरू करते हैं तो, देखें, पहला कॉश्टन है, पायक एंड तथा भी एक टैंक को क्रमशा, दस गंटे वो कंदर गंटे में भर सकते हैं, दौनों एक साथ उसे कितने गंटे में भर होगें, तो चलिए देखते हैं, पायक एंड यह में यह कॉश्टन नमर एक है, और यह इसकी पहली क्लास होगी, पायक एंड दस गंटे में किसी ठंकी को भरता है, जबके पायक भी उसी ठंकी को पंदे गंटे में भरता है, तो दौनों मिलकर उस टंकी को कितने गंटे में बढ़ देंगे तो हमें क्या करना है जैसे कि हमने टाइम अपने पढ़ा रहा था उसमें हम कुल कारे निकालते थे जो कि दौन नमर का LSM होता था यहां हम इन दौन नमर का LSM लेंगे वो टंकी की कुल धारता होगी ठीक है तो 10 और 15 का LSM कितना हुआ हमारा 30 हुआ तो आपकी टंकी की धारता होगी 30 लिटर होगी ठीक है अब देखना ही है कि पायत ए एक गंटे में कितने लिटर पानी श्टोर करेगा टंकी में तो आप 10 से जो है 30 को डिवाइड कर देजे यानि कि एक गंटे में 30 लिटर पानी श्टोर करेगा जबकि पायत भी एक गंटे में 2 लिटर पानी श्टोर करेगा तो दोनों मिलकर इस काल को करते हैं मिलकर इस टंकी को बढ़ते हैं तो दोने के आप कार को जो एड़ कर वीजे तो कितना हुवा भीया 3 और 2 5 हुआ इसी प्रकार 5 लीटर प्रत गंटे, इनका कार कितना हुआ 5 लीटर प्रत गंटे कार हुआ अब 30 लीटर क्यों को बढ़न कितना समय लगेगा तो आप 30 डिवैड वई 5 कर दिजे छे गंटे इस कूब हड़ने में लगेगे और यही हमारा आंसर है देख लिए एक बार ठीक है अब नेस्ट कॉर्शन गोड़ चलते हैं नेस्ट कॉर्शन आपकर दो नेस्ट कॉर्शन दो कॉर्शन अपर दो देखे विए एक नल किसी होज को 25 में बढ़ सकता है और दूसरा 50 मिनट में खानी कर सकता है यानि कि एक नल इसको 25 में बढ़ता है यानि कि दूसरा 50 मिनट में खानी कर सकता है यह दो दो एक साथ खोल दिये जाएं तो होज भएगा यानि कितने मिनट में होज भएगा तो देखिए 5 a, जो 25 मिनट मौच को बढ़ता है और दूसरा 5 आप B मौन लीजिए जो कि कितने मिनट मौच पाचास मिनट में टनकी को खाली करता है यानि कि ये पॉजीटिव करता है जो ये नेगिटिव करता है तॉ इसलिए इसके लिए और इसके लिए नेगित्व चैनि उच कर लेजिए तो देखें टंकी धारता कितने होगी आप दौनों नमबर का LCM ले लिखेंए कितनी होगी भी टंकी धारता पचास लीटर पचास लीटर तो ए जो है एक गंटे में या कितना लीटर पानी इस्टू करेगा मिनट में बार दे रखिए एक मिनट में कितना लीटर पानी इस्टू करेगा भी या दो लीटर वहीं पाएक भी एक मिनट में एक लीटर पानी उसमें से बाहर निकाल देगा यानि यह positive कार कर रहा है और यह negative कार कर रहा है तो दौन एक साथ खाली टंकी वोग खोले जाते हैं तो दौन की कार को add कर लेजिए यानि कि A plus B A plus B बरावब बिया plus 2 minus के 1 फरे कितना हुगा दौन का काडे मिल करके एक लीटर प्रतमिनट की रही हुआ इसी दर से यह 50 से लीटर की को भरे ने एक कितना से लहएगे तो आप टंकी की कुल धारता में भाग देजिए दौनों वेक्तियों की तो एक से भाग देजिए तो कितना समय लगे हैं पचास मिनट का समय इसको जो भरने में लगेता और हमारा ये आंसर हुआ ठीक है चलिए क्वेश्चन नूमर सेकंड थर की ओर चलते हैं इसे साफ करते हैं क्वेश्चन नूमर सेकंड देखिए क्या करा है एक टंकी नल के दौरा 12 गंटों में एवं दूसरे नल के दौरा 8 गंटों में भरी जा सकती है उन्हें 2 सही तक कहला रखा जाता है तो टंकी का भरा भण्याद किगेर तैक कि एक नल 12 गंटों में बढ़ता है और दूसरए को बहुत को नोमर काम होगा लाशा होगा तो बार अवराट कैल्सिम कितना हो विया चौवीस ओके यानि कि तंकी की धारता हो गई 24 विटर वही एक की लिए बाद करें तो एक अपार कितना आजे हो गई है बार से रिवाट कर दें इसमें और बी की लिए बाद करें तो तीन ओके मिया और यह दोल कर एक गण्ड पी बाद कर दें सो एक प्लस बी बड़ाबर को नो और तेन Kerry कि ल्ग्त कर दें करदें तो अर पांच अन में 30 था करद धानु ठीक है 5 लिटर प्रत गंटी दर से धाई गंट में कितना कारता है तो एक गंटी कार इतना है तो धाई गंटे में की अगया कारता होगा 5 इन्टू 2.5 ओके यह कितना हुआ भी यह 12.5 लिटर यानि कि यह नौने धाई गंटे में 24 लिटर चंपता वाली टंकी का 12.5 लिटर भाग यानि 12.5 लिटर भर दिया अब उसने आप से पूछा यह कि टंकी का कितना भाग भरा जा चुका है तो देखियों कि यह भर गया है खाग अधिको कुल बाग प्रप्रप्र दार्था कितनी है उसकी 24 है तो कितना भाग भरा गया हमें यह देखना है तो 12 पॉंट पांच अपॉनके 24 है तंकी यह भाग परा जा चुका है आप इसको सही फ्रेक्शन में ग्याद कर लेगे इस पॉ कि पांच इसमें भाग दाएंगे तो यह 25 भाग और इसमें भाग दाएंगे यह 5 से तो 54 के 20 ऐ 58 चालइस यानिकी टंकी का 25 बठे 48 भाग बरा जा चुका है और उसलिए यह कुछा है कितना भाग भरा जाया तो 25 बठे 48 भाग बराग गया यह इसका मात्सर ओस्तिका Q ultimate Q n number 4 Qt 4 कहता है पाने की एक तंक्की में 2वटवक्त भाग भरा हुआ है यनि टंकी का 2वटवक्त भाग yan ये नल उस टंकी का उस टंकी को 10 नेट में भर सकता है जबकि B नल उसको 6 मिनट में खाली कर सकता है यदि दौनो नल खोल दिये जाते हैं यदि दौनो नल एक साथ खोल दिये जाते हैं तो टंकी कितने समव में पूर्टा खाली हो जाएगी या भरी जाएगी तो यह दो बट्टे 5 बाग पहले से बरा हुआ है अब हमें नहीं पता दो बट्रा पांच बाग इतना होगा तो इस से देखने के लिए सब से पहले हम क्या करेंगी कि जो नल A है दस मिनट में भड़ता है और जो कि नल B 6 में खाली करता है यहाँ से निकानेकि वह जो यह नल A है दस में भड़ता है जबकि नल B है वो 6 में इसको खाली करता है तो देखिए ये खाली करने के काम कर रहा है ये नेगिटिव कार कर रहा है तो इसको दर्साना होगा और ये पॉजिटिव कार कर रहा है तो यहां से हमको पहले क्या देखना होगा टंकी की धारता कितनी है तो यह इन दोन नमर का L से में ले लेजिए टंकी की धार तक कितनी हो जाएगे आपके 30 लिटर की हो गई है आप एक की शम्ता देखेंगे एक कितना कार्टा तक 30 में भाग देजिए 10 से तो यह 3 लिटर और बी की वे शम्ता देखेंगे तो 6 से भाग देजिए 30 में कितना जले हुई है 5 अब आपको देखना है कि यह नेगेटिव कर कर रहा जबकि यह पॉजिटिव कर कर रहा है यह पॉजिटिव कर कर रहा है तो यह दोनों एक साथ खोल जाते हैं जब टंकी का 2 बट्टे 5 भाग भरा होता है पाय तो जब यह जोडा तो हम्हारा कारूचन बिला माइनस के 2 मिला यानि दॉर उगर एक साथकाल करेंगे तो अगर यह 3.0 पानी श्ट्रोब कर सकता है यह इस्लिए समय में पांसटर पानी टंकी से छो है भार फेक सकता है तो इसका मतलब टंकी में पानी पहले से भरा होगा वो भी जो है दौनों के एक साथ कार करने से धीरे-धीरे कम होता हुआ जाएगा अब उसने इसलिए पहले बोलाए कि टंकी का दो वट्टे पांच भाग भाग भरा हुआ है तो भी टंकी में एक कुल 30 लीर गेए तो टंकी का दो वट्टे 5 भाग कितना होगा आप 30 इंटू 2 बटे 5 कितना हो भी 5 से 6 बार कट गया और ये 6 इंटू 2 यानि कि 12 लीटर टैंकी में पानी पहले से भरा गुआ था और अब दौनों नल को एक साथ खोला गया है और दौनों नल को जब एक साथ खोलती तो दौनों कीकितना राता है मानस 2 लीटर मानस 2 लीटर प्रत मिनट आता रहिए मिनटों में बात और हो लिया івए प्रत मिनट आता है तो ये मानस दूरroid हीक में पानी खाली करतेंगी अब हारे पास टंकी में वारिटर फान लिए तो इसको खाली होने में कितना समय लगेगा तो आप बारे में भाग देदीजिए 2 से यानि कि 6 मिनट का समय लगेगा उस दो गट्टे पांच भाग को खाली कर देगा है प्रहमला आंसर वहाँ 6 मिनट ठीक बाया अब नेस कोशन देखते हैं कोशन नमर 5 देखेंगे इसे रफ करते हैं कोशन नमर 5 देखेंगे एक होज 9 गंटे में भड़ता है परन्तों तली में एक छेद होने के कारण इसे भड़ने में एक गंटा अधिक समय लगता है यदे होज पूरा भरा हो तो यह छेद कितनी देर में होज को खाली करेगा ठीक है वी जाइन कि एक पायप है जो कि उसको 9 गंटे में भड़ता है जबकि एक दूसरा पायप है अगर वो साथ ही सक्री हो जाता है तो इसे भड़ने में 1 घंटा एक्ट्र लग जाता है तो देखिए जो भरने के काम करता है उसको हम A पायप मान लेते हैं जो कि 9 गंटे में भड़ता है अब उसने एक बात दही है कि दूसरा पायप है जो खाली करने बाला है यह जो इसके साथ ही सक्री हो जाए तो इसको भरने में 1 गंटा चाता लग जाता है यानिकि 9 गंटे की बजाए 10 गंटे लग जाते है तो इसका मज़ते दूसरा पायप है उसको आप नाम भी दे देजिए और जब दोनों सक्री होते हैं जब दोनों कार करते हैं तो टंकी को भरने में भईया कितना समय लगता है 10 गंटे का समय लगता है ओके तो भी जाब यहां से अमें टंकी की धार्था देखी हुगे, तो टंकी की धार्था आप एंगर्णान नमर का ielsior में ले लिए, कितना हो अभी अभी और वहां है he's to crack और बहुँं कि उसकी है तो इसमानों के नहीं सब्सक्रणे सब्सक्राइब हो もस्क्राइब करने सोधी हुआ हम परन देखे A कायई क्वा निकल ल ama Moto दानों कार विकर निकल ले जाहिए जो Gसा सिर्व सिर्थ इस अपर को अध disciplinesAL री कथि सब्सक्राइब मेंيرة इते तो माम त inner國 के खाएगा उति कि अगि के अधिर हो Basis भर एकी घंटे हो सिर्थ कहisen बहार निकाल देता है अब पूछा गया है कि बताइए उते 80 पायप है बहीवी टंकी को कितने देर में कितने घंटे में खाली कर देगा तो ही हमारी टंकी धारगा कितनी है 90 लीटर और इसकी का इफिसेंजी कितनी है एक लीटर प्रति घंटे पाने को भार फेकने की है तो इस दर से 90 लीटर टंकी को खाली कर दे में कितना समय लगे है 90 गंटे का समय लगे है और यही मारा अंसर चलिए बही है कोर्शन नमर 6 की तरफ चलते है इसे रफ करते है कापी अच्छा कोर्शन था है कर दो दूबरा ने इसको पॉर्शन नमर 6 की सती बराबर चलता के 15 फंपह साथ दिल में अठरक समय लेते इस commissioner पांस दिल में भरने के लिए कितने अत्रिक्त फंपनों की आवशक्ता होगी तो इस वीह पंज पंदबें का समय लेते हैं साथ दिल का समय लेते हैं अगर हम इसी कारे को एक पंक से कराएं तो उसे कितना दिल लगेंगे 15 इंटू के साथ यानिकी 105 दिल का समय लगें एक ही पंक को लेकिन उसके पूछा है कि हमें ये कारे किते दिल में करना भी या 5 दिनों में करना है पांच द्रव में करना हैं तो आप इसमें पांच से डिवायर कर देजिए पांच से डिवायर कर देजिए पांच से भी ये पंद्र तीम बार कट गया और ये साथ दिन रूतीन यानि की 21 पंप होंगे हमारे पास तब ये कार जो है समय पर पूरा होगा या कि पांच दिर में पूरा होगा 21 पंपों के दार्ण अब उसने पूछाया कि कितने अध्रिक्त पाइपों की आप पंपों की आवश रखता होगी तो हमारे पास पहले से कितने पंप थे 15 और अब कितने भी यह जो कारे को समय पर पूरा करना 21 तो अत्रिक्त पॉंबों की संख्या कितने होगी 21 माइस के 15 है बराबर 6 पॉंब अंसर वह इसका 6 चले भी यह कॉश्चन नमर नेश क्यों चलते हैं इसे रफ करते हैं कॉश्चन नमर साथ देखिए दो नल एक होज को क्रमसा तीन तथा चार गंटे में भड़ सकते हैं तथा एक निकास नल उसे दो गंटे में खाली कर सकता है यदो तीनो नल एक साथ खुल दी जाएं तो होज कितने समय में भरेगा तो तो यह भी यह दो नल हैं आप उसका A नाम देजिए जो कि 3 गंटे बढ़ता है दूसरे का भी यह B नाम देजिए जो कि 4 गंटे बढ़ता है जबके एक C पायप है यह C नल है जो दो गंटे में खाली करता है तो देखिए यह पॉजिटिव कार कर रहे है A और B जो किसी नेगटिव गार कर रहा है तो हमें सबसेपेट टंकी की धारता ज्याद कर ले नहीं है तो भाईए इन तीनों नमर का LCM भी टंकी की धारता होगी 3, 4 और 2 इसका LCM कितना होगी यह 12 होगी तो टंकी की धारता है 12 लीटर भाईए ए जो है एक गटे में कितना पान इस्टोर करेगा तो आप इसमें भाईए देजिए 4 लीटर जोंकि B तीन और वहीं C कि अगर हम बाता है तो C एक गटे में 6 लीटर पान इसमें से भाईएगएगा यानि कि यह नेगटिव कार करता है इसलिए इसके आगए आप नेगटिव चिंग का यूश कर देजिए और जोंकि यह दोनों positive बार कर देते है तो भी तीनों इस कारक को करते मिल करके तो तीनों को कार क्या होगा तीनों की कारक को भी आप एड़ कर देजिए कितना होगी चार और की सार मानस के 6 यानि की पिलस के 1 होगा दोनों का यूशा और मानस के 6 कितना हो गया पिलस बन होगा अब उसने आगे कि आप उचल गया आप से देखिए जब तीनों ने एक साथ खोल देजाए तो टंकी को भरने में कितना समय लगेगा तो आप देखिए तीनों को कितना एक आया है तो टंकी की धर्ता में आप इससे बहाँ देजिए कितना होगे विया बारे गंटी का समय लगेगा और यहीं मारा अंसर का कोर्शन नमर ने देखिए नश देखिए लिया इसे रफ करते हैं कोर्शन नमर आप देखिए एक नल किसी टंकी को 6 गंटे में भर सकता है जब टंकी आदी भरी जाती है तो इसी प्रकार के तीन नल और खोल दी जाते हैं तो टंकी को भरने में लगा कुल समय कितना होगा तो देखिए यह एक टंकी है जिसे 6 गंटे में एक नल भर सकता है और जब आदी टंकी भरी जाती है उसके बाद तीन नल और खोल दी जाते हैं तो टंकी को भरने में कुल कितना समय लेगा तो देखिए हमां यहां समझना है कि एक नग छे गंटे मरता है और उसने आदी टंकी पहली बढ़ दिया है तो आदी टंकी भरने में उसने कितना समय लिया आदी टंकी भरने में लिया समय कितना हो लिया तीन गंटे हो गई अब जो सेस टंकी रह लिए है इसे भरने के लिए ऐसे ही छमता कि तीन नग और खोल दी जाते हैं तो यानि कि जो सेस हमारा टंकी को भरने के जो फ्लार रह लिया सेस कारण कितरे समय का रह लिया सेस कारण मैं लगा समय है तो यह से स्बाढ़ का समय निकाले जब्रस इसकार का समय कितना है यानि 3 गंटे कितना विया 3 गंटे है अच्छा हम इस 3 गंट में करना बड़ करता चाहें तो कितनी गंट हो जाएगी यह बराव हो जाएगा 3 इंटू के 6 यानि कि 180 मिट का कार्य सेस है अब इसे करने के लिए एक पाइप तो पहले सी था अब टीब और और वोल दी जाते हैं तो उसी चंगता कि किटने पाइप हो गया कितनी या कितनी लेंगे शार का समय को करने में लेकिन उसमे क्या पूछा है कि कुल कितना समय लगा इस टंकी को पूरा भरने में तो देखिए तीन गंटे परे लग चुके हैं और ये 35 मिनट ये हैं तो कुल समय कितना हो गया तीन गंटे 45 मिनट और यही हमारा बिया आंसर है देखिए नाज की क्लास यही खतम करते हैं और यह लाश कर समता इसकी नेश्ट क्लास आपको कल मिल जाएगी और सभी के लिए निव येर 2024 की सुब कामना है और सभी जो है 2024 में अपना सेलक्शन दधारित करें यही हमारी कामना है और प्लीज आपसे रोकेश्टे आपसे अम्रोद है हमारे चैनल को लाइक करें अपने दोस्तों को सेल करें और सब्सक्राइब करें धन्यवाद